भारत, इंडिया, हिंदुस्तान और सिंदु How India got its name उत्रम यत समुद्र से हिमाद्रेशो दक्षडम, वर्षम तद भारतम नाम भारती यत्र संतती ही This is mentioned in Vishnupurana जिसका meaning है समुद्र के उत्तर में और हिमाले के दक्षड में जो देश हो से भारत कहते हैं और यहां रहने वाले लोग भारत के descendants हैं भारत नाम के दो references हैं First connection हमारे एपिक महाभारता से है and Second Rig Veda में mentioned भर्टाज नाम की वैदिक ट्राइब से है दोस्तों इसी अपिक महभारता में सिंधु रिवर का जिक्र है जहां 5000 येस पहले हरपन सिविलाइजिशन इस्टैबलिश हुई सिंधु या सिंध को पर्जियंस अपने डायलेक्ट में कहते थे हिंदु या हिंद फिर ग्रीक्स ने से और शॉड किया और ये बन गया इंड इंड से इंडिक, इंडोई और इंडिस जैसे वर्ड पॉपुलर हुए और इंड लैंड इस्ट आप दा रिवर इंडस को कहा गया इंडिया आगे क्रिश्यन एरा के फर्स सेंचुरी में इसमें स्टैन शब्द जुड़ा जिसे हिंदु स्टाहन नाम पड़ा अंग्रेजों ने इंडिया नाम को ज़्यादा पॉपुलर किया क्योंकि यूरूप में भारत को इसी इंडिया नाम से जाना जाता था और जब देश का समविधान बना तो यूनियन एंड उसकी टरिट्रीज पर चर्चा के दोरान भी आर्टिकल वन में लिखा गया कि इंडिया इस भारत शैल बिया यूनियन ओफ स्टेट्स